So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे हो आप सब? तो जैसे कि आपने क्लिप देखा जो कि थी क्लिप Kia Carnival की, जो कि बस शोरूम से कार निकली ही थी बिल्कुल ब्रांड न्यू, और डायरेक्टली जो ड्राइवर था, जो भी ड्राइव कर रहा था, उसने डायरेक्टली जो वॉल पे है, मतलब मींस जो शोरूम की वॉल थी, उससे हिट कर दिया जाके। साथ ही साथ गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हुआ, दोनों एयर बैग्स भी ओपन हो गए। तो ये क्या था, जैसे कि आपके सामने ये क्लिप आई होंगी, कई सारे लोगों ने ये क्लिप देखी भी होंगी, बट कई सारों को ये नहीं पता है कि इसके पीछे क्या है, क्या हुआ था और क्यों ये ऐसा जो क्रैश हुआ Kia Carnival के साथ वो कैसा हुआ। हो सकता है ये आपके साथ भी हो, आपको ये क्या क्या चीज़ें अवॉइड करना है अगर आप एक शोरूम से न्यू कार परचेस कर रहे हैं तो। तो वीडियो पूरा देखते रहिए। मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान, और बिना टाइम वेस्ट करके आज वीडियो स्टार्ट करते
जैसे कि आप देख सकते हैं ड्राइवर कार में बैठे हैं, ये है Kia Carnival. ड्राइवर ने जैसे ही अपनी गाड़ी शोरूम से बाहर निकाल रही था और उसने एक्सीलेटर ज़्यादा ही प्रेस कर दिया और जो कार थी वो डायरेक्टली शोरूम के वॉल से हिट हो गई। जैसे कि आप देख सकते हैं एयरबैग भी ओपन हो चुके हैं और सामने से काफ़ी ज़्यादा डैमेज कार को हो गया था। सामने का जो बोनट है वो बिल्कुल पचक गया है। अगर मैं आपको साइड व्यू से दिखाऊं तो साइड व्यू जैसे कि आप देख सकते हैं ये सामने से बिल्कुल ऐसा हो गया है और यहाँ कार के एयर बैग्स भी ओपन हो चुके थे, क्योंकि ये ए एम टी है, हो सकता है ब्रेक की जगह एक्सीलेटर प्रेस हो गया। और फ्रंट से देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके की डैमेज यहाँ कार को हुआ था। इसके बाद कंपनी के स्टाफ लोगों ने ही कार निकाल के दिया और जो कार जितना भी डैमेज हुआ था वो कार डायरेक्टली सर्विस सेंटर चले गई। अगर यहाँ देखा जाए तो गलती जो है वो ड्राइवर की ही है।
सो फ्रेंड, जैसे कि आपने क्लिप में देखा, मैंने आपको पूरा बिल्कुल एक्सप्लेन करा आखिर क्या क्या चीज़ें हुई थी। काफ़ी सारा मतलब लोग भी वहाँ आ गए थे देखने, और जैसे ही बस गाड़ी निकली और डायरेक्टली वो वॉल पे हिट हो गई। तो जैसे कि आपको मैंने क्लिप में बताया, इसका रीज़न दो रीज़न हो सकते हैं इसके। पहला कि ड्राइवर प्रोफेशनल नहीं था, प्रोफेशनल मीन्स उसे चलाना नहीं आता था। अब अगर मैं Kia Carnival की बात करूँ तो वो है A M T, means automatic car है, वो कोई मैनुअल कार नहीं है। उसमें ना तो क्लच है, मतलब मीन्स क्लच उसमें गाड़ी में नहीं है, एक्सीलेटर और ब्रेक आपको प्रोवाइड किया गया है उसमें। तो कई सारे लोगों को मैनुअल की आदत रहती है, ब्रेक की जगह मीन्स अगर वो गाड़ी ऑटोमेटिक है तो क्लच समझ के वो ब्रेक दबा देते हैं। बाई चांस ये हुआ होगा कि वो ब्रेक अप्लाई करने जा रहा होगा और उससे एक्सीलेटर प्रेस हो गया, क्योंकि मैनुअल चलाने की आदत रहती है, दोनों पैरों के वर्किंग करने की आदत रहती है। बट अगर आप ए एम टी चलाते हैं तो सिर्फ आपको वन लेग आपको यूज़ करना है, जो आपका लेफ्ट वाला ये वाला पैर है इसे आपको यूज़ नहीं करना है।
तो हो सकता है ये सब चीज़ें हुई होंगी कि मैं एज अ इंजीनियर मैं ये समझता हूँ, मैं क्लिप देखा तो मैं समझ गया कि आखिर ये इसके पीछे क्या हो सकता है बिहाइंड इसका, और क्या रीज़न हुआ होगा कि ये कार क्रैश हो गई। और काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हुआ कार को, और दोनों ये ड्राइवर साइड और पैसेंजर साइड का एयरबैग भी ओपन हो गया था। अब फ्रेंड्स कई सारे लोग ये भी कहेंगे कि बहुत बड़ा क्रैश तो नहीं था, लाइक अगर कभी एयरबैग ओपन होते हैं तो 150, 160 या 200 की स्पीड पे क्रैश होती है तब एकदम सडनली है, बट इतने से क्रैश में एयरबैग कैसे ओपन हुए? तो फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ तो लिमोजिन ये कार है जो Kia Carnival, वो एक लिमोजिन कार है और काफ़ी एडवांस कार है और काफ़ी लग्जरी कार है ये। मीन्स उसमें काफ़ी सारे सेंसर्स होते हैं, मीन्स अगर हल्का सा भी आप गाड़ी आपकी हिट हुई तो जो आपके एयरबैग है वो ओपन हो जाएंगे। भले ही ये दूसरी कारों में इतने हल्के उसमें ना ओपन हो, बट ये जो Kia Carnival है उसमें ये ओपन हो जाते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स Kia Carnival ऐसी लग्जरी कार है और इतनी एडवांस कार है कि आपको हल्का सा खरोच तक नहीं आने देंगी। अगर आप हल्का सा भी हिट करते बाई चांस, अगर आप यहाँ भी अगर स्टीयरिंग पे भी अगर टकराने जाते हैं तो वो कार ऐसी ही आपको उतना भी टकराने नहीं देंगी। अगर हल्का सा भी हिट हुआ तो वो एयर बैग ओपन कर लेंगी, छोटी सी भी छोटी चोट भी आपको वो कार नहीं आने देंगी। भले ही ये हो सकता है दूसरी कार अगर वहाँ क्रैश होती तो एयरबैग ओपन नहीं होते, क्योंकि कम क्रैश था, ज़्यादा बहुत स्पीड से नहीं था, हंड्रेड वन फिफ्टी की स्पीड से नहीं था, तो ये भी हो सकता है। बट ये कार में ऐसा हुआ, काफ़ी सारे लोगों के ये क्लिप भी पहुंची, मेरे पास भी ये क्लिप आई, तो मैं सोचा आपको एक्सप्लेन करना चाहिए, इसके ऊपर वीडियो बनाना चाहिए। सो फ्रेंड आशा करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, आपने अच्छे तरीके से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ से मेरे चैनल से मिली हो। और अगर मेरे चैनल की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को, इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।
ना मुझे हाँ वही बन गए हो तुम, जिंदगी बन गए हो तुम।